नमस्कार, हिंदी आचार्य में आपका स्वागत है बच्चों। बच्चों देखो, एक होता है हमारा संघ लोक सेवा आयोग, यानी कि यूपीएससी, यानी कि सेंटर लेवल पर जो ऑफिसर्स का चुनाव करती है जो एजेंसी, उसको कहते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। तो भारत सरकार या केंद्र सरकार जिन ऑफिसर्स को भेजती है पूरी ऑल इंडिया, मतलब पूरे हर एक स्टेट के अंदर जो सबसे बड़े ऑफिसर्स होते हैं वो भारत सरकार के ही ऑफिसर्स होते हैं, उनका चुनाव यूपीएससी करती है। तो उनके लिए तो संघ लोक सेवा आयोग है। दूसरी बात बात आएगी कि भाई जो राज्यों के लोक सेवा आयोग हैं उसका भी वीडियो आप देख सकते हैं, दोनों वीडियोस आप मेरे ऑलरेडी देख सकते हैं। तीसरी जो राज्य लोक सेवा आयोग है यानी कि स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है जी। अब तीसरा एक और होता है जिसके बारे में हमारे संविधान में कहा गया है वह बनता बना है एक बार, लेकिन बन सकता है, एक ही बार बना था उसको फिर डिसमिस कर दिया गया है। लेकिन संविधान में यह एक हमारी आ, दी गई ऑप्शन है जिसको चुना जा सकता है। होता क्या है कि जो राज्य सेवा लोक राज्य लोक सेवा आयोग के जो मेंबर होते हैं मेंबर्स, वो चुनते हैं ऑफिसर्स को, उस राज्य सरकार के लिए क्लास वन ऑफिसर्स को वो चुनते हैं। तो अब कई बार ऐसा भी हो सकता है कि दो या दो से अधिक राज्य यह कह सकते हैं राष्ट्रपति को कि हमें एक जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन दे दीजिए और आप ही चुनकर भेजिए हमारे राज्यों के अंदर। उदाहरण के लिए कि भाई राजस्थान और मध्य प्रदेश दोनों मिलकर कहते हैं कि भाई हमें एक जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन दे दीजिए, उसके मेंबर्स को आप चुनिए और फिर वो हमें ऑफिसर्स को देंगे। तो यह एक जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन या फिर संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग है, यह बिल्कुल ही डिफरेंट है और यह अधिकतर बनता नहीं है, लेकिन हमारे संविधान में इसकी प्रोविजन दी गई है। तो इसमें क्या होता है कि समय संसद के अनु, संसद में इस चीज़ का एक्ट लाया जाता है, कानून लाया जाता है। अगर दो राज्यों की विधानसभाएँ ऐसा कहें कि हमें एक संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग चाहिए तो उसके लिए फिर यह बनाया जाता है। उदाहरण के लिए पंजाब और हरियाणा, उनका एक कुछ समय के लिए एक joint PSC state public service commission था। जब उसके बाद जब हरियाणा अलग हो जाता है पंजाब में से, उसके बाद मतलब दोनों स्टेट्स का थोड़ी देर के लिए जॉइंट लोक सेवा आयोग था। बाद में फिर उनका अपना, हरियाणा वालों का अपना बन गया, पंजाब वालों का अपना बन गया। तो यानी कि इसके अंदर भी जो चेयरमैन होता है, जैसे कि यूपीएससी का है या स्टेट का लेवल की जो पीसीएस है उसका जो होता है, तो उनका भी अपना चेयरमैन होता है और मेंबर्स होते हैं। लेकिन यहाँ पर गवर्नर जो है वो अपॉइंट नहीं करता, यह राष्ट्रपति ही इन दोनों इन दोनों को, चेयरमैन को भी और मेंबर्स को भी अपॉइंट करता है। और इनके भी वही नियम है कि भाई ये इनकी जो रिटायरमेंट होती है वो बासठ साल तक होती है और इनकी जो टर्म है वो छः साल तक ही होती है, मतलब छः साल का इनका कार्य रहेगा। अगर छः साल पूरे हो गए तो ये रिटायर मान लिए जाएंगे, या फिर ये बासठ साल के हो गए, कार्य अभी दो तीन साल का ही हुआ है तो भी ये रिटायर मान लिए जाएंगे। जबकि यूपीएससी में ये पैंसठ साल की उम्र है, स्टेट पीसीएस में ये बासठ साल की उम्र है, उसी तरह से संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग में भी यह बासठ साल की इसकी उम्र है।
और इनको हालाँकि इनके मेंबर्स को भी सस्पेंड या रिमूव किया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा। और इसमें भी जो मेंबर्स हैं और उनकी टर्म्स ऑफ कंडीशंस हैं वो भी राष्ट्रपति के द्वारा ही डिसाइड की जाती हैं। और संघ लोक सेवा आयोग और राज्य लोक सेवा आयोग की तरह ही जेएसपीएससी भी एक पूरी सालाना अपनी परफॉर्मेंस की रिपोर्ट देती है स्टेट के गवर्नर्स को। जैसे कि उदाहरण जैसे हमने लिए राज्य राजस्थान और मध्य प्रदेश का, हालाँकि ऐसा कोई जॉइंट बना नहीं इन दोनों स्टेट्स का, मैं केवल उदाहरणार्थ आपको समझा रही हूँ कि उन्होंने मध्य प्रदेश के गवर्नर को भी एक रिपोर्ट देनी है और राजस्थान के गवर्नर को भी एक रिपोर्ट देनी है कि पूरे साल में उन्होंने अपनी एनुअल रिपोर्ट में कि उन्होंने क्या-क्या कार्य किए हैं और उसके साथ ही उनको वो जो रिकमेंडेशंस देते हैं तो उसके बारे में भी वो बताते हैं। अब देखेंगे इसकी शुरुआत कैसे हुई है। इसकी शुरुआत हमारे संविधान में है और अधिकतर जैसा कि आप जानते हैं कि अधिकतर हमारे जो संविधान में जो भी टर्म्स एंड कंडीशन जो भी हमारे अनुच्छेद है वो अधिकतर तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से ही आए हुए हैं। तो इसलिए जब 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है ना, जब यह कहता है कि यूपीएससी होगा, जिसको वो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन कहते थे उस समय पर, तो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन होगा सेंट्रल लेवल पर। इसी के साथ ही उन्होंने बोला कि भाई प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस कमीशन भी होगा, यानी कि स्टेट लेवल का पब्लिक सर्विस कमीशन भी स्टेट्स के पास होगा कि वो भी अपने ऑफिसर्स को चुने। इसी के साथ ही उन्होंने पहली बार बात की कि भाई ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन भी हो सकता है दो या दो से अधिक राज्यों में। तो यही चीज़ हमारे संविधान में आई है और इसको हम लागू कर सकते हैं। अधिकतर लागू नहीं होता है, नहीं किया जाता है, क्योंकि हर एक स्टेट चाहती है कि हमारा अपना पर्सनल पब्लिक सर्विस कमीशन हो जिसमें किसी सेंट्रल लेवल के लोगों की इसमें इंटरफेरेंस ना हो। तो इस तरह से हम वो पब्लिक सर्विस कमीशन अधिकतर ज्वाइंट वाला नहीं बनता है, लेकिन फिर भी इसके बारे में मुझे लगता है कि जानकारी होनी चाहिए क्योंकि यह संविधान में दी गई एक चीज़ है। तो आशा करती हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद। हिंदी आचार्य।